किसी शहर के विकास में व्यवसायियों की अहम भूमिका होती है। व्यापारियों के बल पर ही शहर विकसित होता है। कारण यह होता है कि आम लोगों को आसानी से अपने आसपास ही सब कुछ उपलब्ध हो हो जाता है, जिस कारण उस क्षेत्र का विकास होता है। लेकिन अगर बात करें तो शहर की समस्या में व्यापारियों का भी अहम भूमिका होती है। कारण यह होता है कि व्यापार वो सड़क पर ही करने लगते हैं, जिस कारण यातायात प्रभावित होता है। मैं बात कर रहा हूँ दरभंगा शहर का। दरभंगा शहर कमिश्नरी शहर है, वहीं जिला मुख्यालय भी है। दस बजे से लेकर रात्रि के नौ बजे तक शहर में चहल पहल रहता है। बड़े बड़े व्यापारी प्रतिष्ठान है, मॉल है, बड़े बड़े नर्सिंग होम है, साथ कई बड़े बड़े प्रतिष्ठान भी हैं। लेकिन सबसे समस्या यहाँ यह उत्पन्न हो रहा है कि अधिकतर नर्सिंग होम, व्यवसायिक प्रतिष्ठान एवं बड़े बड़े मॉल के पास अपना पार्किंग स्थल नहीं है, जिसको लेकर दोपहिया वाहन, चार पहिया वाहन सड़क के किनारे लगा रहता है। शहर का कोई ऐसा मार्ग नहीं है जहाँ जाम नहीं लगता हो, लेकिन आम नागरिक को मजबूरी है, आखिर करे तो करे क्या, जाम से जूझना पड़ता है। प्रशासन एवं संबंधित विभाग तो कार्रवाई करती है, लेकिन उसका सकारात्मक परिणाम नहीं हो पाता है। इन सब समस्या को लेकर दरभंगा चेंबर ऑफ कॉमर्स के पूर्व अध्यक्ष पवन सुरेका से जब हमने बात किया तो उन्होंने क्या कहा वो आप सुने। आपको बता दें कि शहर का ऐसा कोई भी मार्ग नहीं मिलेगा जहां 10 बजे से दिन से लेकर रात के 9 बजे तक जाम नहीं रहता है। बड़े बड़े व्यापारी मॉल प्रतिष्ठान जो है उनके पास पार्किंग स्थल नहीं रहने के कारण वो सड़क पर ही दोपहिया वाहन, चार पहिया वाहन लग, लेकिन इस पर कोई मकबूल व्यवस्था नहीं होने के कारण आम लोग जो है उससे जूझते हैं। आखिर करे तो करे क्या, उनके साथ मजबूरी है, वो जाएंगे तो जाए कहाँ। इस संबंध में जब हमने दरभंगा चेंबर ऑफ कॉमर्स के पूर्व अध्यक्ष पवन सुरेका से जानना चाहा कि आखिर इसके दोषी कौन है, क्या होना चाहिए, तो उन्होंने विस्तृत जानकारी दी। उन्होंने क्या कहा सुनिए Darbhanga Darshan न्यूज़ से मनोज झा।
होना पड़ रहा है। मैं बात कर रहा हूं दरभंगा नगर निगम क्षेत्र में अतिक्रमण की। लगातार शहर में अतिक्रमण बढ़ता जा रहा है। छोटे दुकानदार हों या बड़े दुकानदार हों, वो अपना सामान दुकान में कम, रोड पर अधिक रखते हैं। क्या कहेंगे आप?
ये आप जो कह रहे हैं, ये समस्या बहुत दिनों से चली आ रही है। और जब भी हम लोग नगर निगम के नगर आयुक्त से मिलते हैं या जिला पदाधिकारी से मिलते हैं या अन्य पुलिस पदाधिकारियों से भी मिलते हैं और डेलीगेशन लेके तो हम लोग का यह मुद्दा रहता ही रहता है, एक अतिक्रमण। हम व्यवसायी इसमें सबसे ज़्यादा दोषी हैं। हम बराबर कहते हैं कि हम लोग व्यापारी इसमें अतिक्रमण सड़कों का सड़क सड़क की चौड़ाई कम नहीं है, सड़क काफ़ी चौड़ी चौड़ी है। अगर अतिक्रमण मुक्त हो जाए तो आने जाने में और जो ट्रैफिक जाम रहती है उसकी समस्या का भी निदान हो सकता है। अब है यहाँ ये कि व्यवसायियों को हम लोगों ने पहले, हम लोगों ने कहा भी था प्रशासन को कि हम सहयोग करते हैं इसमें आपको। हम लोगों ने व्यवसायियों को एक बार पंपलेट बांट करके भी कहा था कि आप कम से कम दुकान के आगे मत रखिए, अपना सामान आगे मत रखिए, जहाँ तक आपका है परमिशन वहीं तक रखिए। लेकिन क्या है कि कोई मानते नहीं है। पहले खाली छोटे व्यापारी ही रखते थे, आज के दिन जो आपने कहा बड़े बड़े जितने व्यापारी हैं वो जितना अंदर है सामान उतना बाहर रखते हैं, रोड पर रखते हैं। और अति इस अतिक्रमण की वजह से ट्रैफिक प्रॉब्लम है।
जैसे सर बताइए कि जो छोटे व्यापारी हैं उनको छोड़ दे, बड़े बड़े जो व्यापारी हैं
अब हाँ।
वो भी अपना सामान सड़क पर ही रख के बेचते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, वही मैंने आपसे कहा ना कि पहले सिर्फ छोटे छोटे व्यापारी ही रखते थे, अब बड़े बड़े व्यापारी भी अपने सड़कों पर अपना पसारा लाद देते हैं।
बड़े बड़े जो दुकानदार हैं वो रोड पर सामान रखते हैं, सड़क जाम होती है और या तो नगर निगम प्रशासन का आपको डर नहीं है या अपने आप मनमानी करते हैं। आप क्या कहेंगे इस?
बिल्कुल आपका ये कहना है कि नगर प्रशासन का, जिला प्रशासन का डर नहीं है, और वो डर इनको पैदा करना पड़ेगा। हल्ला बोल गाड़ी करके निकलती थी। पहले एक एसडीओ यहाँ हुआ करते थे, आई अफसर थे, मुझको याद, हम लोग भी थे उस समय, टावर पर खड़े थे उनके साथ, और नगर आयुक्त, ये लोग मिल करके हल्ला बोल गाड़ी पहले उन्होंने चेताया, लाउड स्पीकर से प्रचार कर दिया, और दूसरे दिन सबका सामान उठा करके रोड पर से ले गए।
कहीं ना कहीं स्थानीय लोग हैं और स्थानीय लोगों के दबाव में आके प्रशासन थोड़ी सी अपनी गति को धीमी कर लेती है, कहीं ना कहीं ये भी वजह।
बिल्कुल एकदम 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 प्रशासन भी नहीं उलझना चाहता है। और उसके अलावा हम आपको बताएं कि जहाँ तक हम अंदाज करते हैं, पुलिस विभाग और नगर निगम का विभाग, यही दो इसमें प्रमुख हैं, और इनके जो कर्मचारी हैं इनकी सहमति से भी है, इनको भी हो सकता है कहीं अंडर डीलिंग होती हो और वो कुछ पैसे देते होंगे, ये लोगों के भी सहमति से भी ये काम होता हो।
तो
मेयर से हम लोग बात किए हैं, अभी जो नई मेयर हुई हैं, हम लोग जा उनका स्वागत करने गए थे, उनको ये बात सबसे पहले कहे हैं, और जितनी बात आप कहें हम लोगों ने उनको कहा है। नगर आयुक्त से इस संबंध में जो अभी वर्तमान में भी हैं, इनसे भी हम लोगों ने कम से कम चार पांच बार मिले हैं और एक मेमोरेंडम भी दिया है कि हम आपका इसमें सहयोग करेंगे। हम अतिक्रमण में सबसे बड़ा दोषी व्यवसायी है।
बड़े बड़े व्यवसायी हैं, मैं शहर की बात करता हूँ, मुख्य सड़क शहर को अगर मान लें तो दरभंगा टावर से मिर्जापुर चौक, दरभंगा टावर से भगत सिंह चौक, दरभंगा टावर से हसन चौक, यूँ अगर बात करें तो आयकर चौराहा से लेकर नाका नंबर छः, इतने एरिए जो है या शहर के और प्रमुख सड़कों की अगर बात करें तो नाका दोनार चौक से लेकर अगर बात करें आप तो लहरियासराय बेता चौक से होते हुए लहरियासराय टावर तक स्थिति दिन प्रतिदिन बद से बदतर हो, होती जा रही है। तो आखिर जो आम पब्लिक हो क्या करें, किसके पास जाएं, क्या होगा इसका?
ये देखिए, आप तो कुछ सड़कों का नाम बताएं, मैं हम कहते हैं पूरा दरभंगा लहरियासराय ही अतिक्रमणित है, व्यवसायी।